हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका start withproud के एजुकेशनल प्लेटफॉर्म में। आज है 4 अगस्त 2020। आज के current affairs के वीडियो में हम UPSC के जितने भी एग्ज़ाम होते हैं, चाहे वह आईएएस का एग्ज़ाम हो, चाहे सीडीएस का एग्ज़ाम हो और चाहे सीपीएफ का एग्ज़ाम हो, जिनमें भी एनालिटिक फॉर्म में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उसके लिए ये वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण है। और साथ ही साथ स्टेट पीसीएस, एसएससी, बैंकिंग और रेलवेज़ में जिसमें वन लाइनर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उनके लिए भी फैक्चुअल नॉलेज के हिसाब से ये वीडियो काफ़ी इम्पोर्टेंट होगा। और current affairs के साथ साथ हम इसका basic subjects के साथ जुड़ाव भी देखते हैं और उसको भी डिस्कस करते हैं, ताकि करंट के साथ साथ आपकी basic subjects की भी तैयारी लगातार बनी रहे। और अगर आपको वीडियो पसंद आ रहे हैं तो आप वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर सकते हैं और बाकी के पिछले दिनों के वीडियोस आप प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं। साथ ही साथ एनवायरनमेंट की आईयूसीएन के रेड लिस्ट किए गए काफ़ी सारे जानवरों के बारे में भी सीरीज चलाई गई है, आप उधर भी जाकर उसको भी देख सकते हैं, जो आने वाले एग्ज़ाम में काफ़ी इम्पोर्टेंट होगा। तो आइए आज के महत्वपूर्ण टॉपिक को देख लेते हैं कि कौन-कौन से टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं। आज हम ई-इन्वॉइसिंग पर जो सरकारी अधिसूचना जारी हुई है उसको देखेंगे, साथ ही हैमर मिसाइल को देखेंगे और RAFALE के साथ इसका क्या संबंध है, किस देश से इसको परचेज करने की बात चल रही है उसको देखेंगे। पोसाइडन- 8 आई विमान क्या है, किस देश का है उसको देखेंगे। गैलापागोस द्वीप समूह लगातार चर्चा में बना रहता है, पिछले वर्ष भी यह चर्चा में था और इस वर्ष भी चर्चा का विषय बना हुआ है, इसकी लोकेशन को देखेंगे। गया परिकल्पना को देखेंगे कि आखिर ये है क्या और किस सब्जेक्ट से संबंधित है। ओकावांगो डेल्टा के बारे में जानेंगे, इसकी लोकेशन को जानेंगे। अलायंस टू एंड प्लास्टिक वेस्ट, plastic waste को ख़त्म करने के लिए जो ये ग्रुप है कब बना, भारत में इसके लिए कौन-कौन से प्रावधान हैं, इसको भी देखेंगे। प्रोजेक्ट अविरल को देखेंगे। ज़ीरो प्लास्टिक वेस्ट सिटीज़ इनिशिएटिव किसकी पहल है इसको देखेंगे। अरब जगत का पहला परमाणु रिएक्टर हाल ही में किस देश के द्वारा शुरू किया गया, यह हम देखेंगे। और यह पूरा वीडियो हिंदी में होगा, जो कि हिंदी माध्यम के विद्यार्थियों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। इसमें ऐसा नहीं है कि आपको इंग्लिश की पीपीटी या स्लाइड्स दी जाए और हिंदी में डिस्कशन करवाया जाए, जिसकी वजह से हिंदी मीडियम को काफ़ी कन्फ्यूजन हो जाता है। तो हमारा प्रयास है कि हम आपको पूर्णतः वीडियो हिंदी में ही दें, ताकि आपके नोट्स भी प्रॉपर तरीके से बन सकें और किसी भी एग्ज़ाम में काम आ सकें। तो आइए आज की पहली न्यूज़ को डिस्कस कर लेते हैं।
सबसे पहली न्यूज़ है हैमर मिसाइल। अब यह खबरों में क्यों रहा, आइए इसको देखते हैं। फ्रांस ने RAFALE लड़ाकू विमान के लिए भारत को हैमर मिसाइलों की आपूर्ति करने पर सहमति व्यक्त की है। भारत सरकार द्वारा आपातकालीन शक्तियों के तहत मिसाइलों के लिए ऑर्डर दिया जा रहा है। तो पहला क्वेश्चन तो यही निकल के आता है कि किस देश से यह हैमर मिसाइल को खरीदा जा रहा है, तो वह फ्रांस है, आप ये याद रखिएगा। और RAFALE भी हमने फ्रांस से ही खरीदा था और कुछ दिनों पहले हमने इसको डिटेल से अपने CURRENT AFFAIRS की वीडियो में डिस्कस किया हुआ है, आप जाकर चेक कर सकते हैं। इसके प्रमुख बिंदुओं को डिस्कस कर लेते हैं। 2007 में बनी हैमर मिसाइल हवा से ज़मीन पर मार करती है। तो बनी कब थी? 2007 में। और ये हवा, ये हवा से ज़मीन में मार करती है। इसका पुराना नाम आर्मामेंट एयर सॉल्ट मॉड्यूलर था। इसका वर्तमान नाम 2011 में मिला, जिसका नाम हैमर है। और हैमर की फुल फॉर्म आप देख लीजिए, हो सकता है किसी एग्जाम में पूछ ली जाए। Highly agile modular munition extended range. अब ये भी देख लेते हैं कि फ्रांस के अलावा किन किन देशों के पास यह मिसाइल मौजूद है। फ्रांस के अलावा मोरक्को, मिस्र, कतर के पास भी यह मिसाइल है। इस कड़ी में भारत जो है वो पांचवा देश बन जाएगा जिसके पास यह मिसाइल होगी। आप इस मिसाइल की ये तस्वीर को देख सकते हैं। ये जो हाल ही में भारत में डिफेंस एक्सपो हुआ था उसमें भी इसको लॉन्च किया गया था ताकि इसका प्रदर्शन हो सके। आइए इसकी कुछ और खूबियों को भी हम देख लेते हैं। यह 3 मीटर लंबाई की है, लगभग 350 किलोग्राम वजन के साथ 60 किलोमीटर के लक्ष्य को निशाना साध सकती है। दागो और भूल जाओ के सिद्धांत पर काम करती है, या दिन हो या रात हो, किसी भी समय इसका प्रयोग हम कर सकते हैं। जीपीएस के साथ इसको लिंक किया गया है, जिससे इसके निशाना चूकने की गुंजाइश ना के बराबर रहती है। RAFALE में एक साथ छः छः हैमर लग सकते हैं और 250 किलोग्राम की सामग्री को एक साथ निशाना भी लगा सकते हैं। मतलब एक साथ छः हैमर लग जाएंगे और छः ही एक साथ निशाना भी लगा देंगे, ठीक है। और इसके वार हेड को हम 1000 किलोग्राम तक बढ़ा सकते हैं। ये मैंने लिखा नहीं है, आप इसको याद रखिएगा। या आप RAFALE को देख सकते हैं, इसी में इसको लगाकर दुश्मन देश को युद्ध के दौरान पराजित किया जा सकता है। अब आप पूछोगे सर आप काफ़ी मतलब फैक्चुअल नॉलेज जैसे नंबर्स पर काफ़ी ध्यान देते हो, ऐसे तो क्वेश्चन आते नहीं हैं, तो किसी न किसी एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन भी आ जाते हैं। आइए नेक्स्ट न्यूज़ को डिस्कस कर लेते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ संबंधित है पोसाइडन- 8 आई विमान से। यह खबरों में क्यों रहा? भारत ने औपचारिक रूप से अमेरिका से 6 लंबी दूरी के पोसाइडन आई विमान प्राप्त करने की प्रक्रिया को शुरू कर दिया और 2021 तक हमें 4 विमान मिल भी जाएंगे। ये आप देख सकते हो पोसाइडन- 8 आई विमान को।
इसके मुख्य बिंदुओं को देख लेते हैं। पी एट आई विमान मुख्य रूप से समुद्री निगरानी उद्देश्यों के लिए उपयोग किया जाता है। हिंद महासागर क्षेत्र में भारत की लंबी दूरी के जो भी यात्राएं होती हैं, पनडुब्बी रोधी, इलेक्ट्रॉनिक जैमिंग, निगरानी क्षमताओं को पी एट आई के आगमन से बढ़ावा मिल सकता है, मतलब सुरक्षा कुल मिलाकर बढ़ सकती है। पी एट आई के बारे में कुछ और जानकारी, यह हवा से लॉन्च की गई मिसाइलों और हल्के टारपीडो के साथ एकीकृत की गई हैं। यह एक साथ कई सोनोबॉय को अपने साथ ले जाने में सक्षम भी हैं, जो पनडुब्बियों का पता लगाते हैं और पनडुब्बियों को लोकेट करते हुए एंटी शिप मिसाइल भी लॉन्च कर सकते हैं। और 2009 में बोइंग कंपनी है जो यूएसए की, उसके द्वारा इसको निर्मित किया गया। तो आप ये याद रखिएगा कि पोसाइडन- 8 आई विमान जो चर्चा में रहा न्यूज में, किस देश से संबंधित है, तो वह है अमेरिका से संबंधित। चलो नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ संबंधित है गैलापागोस द्वीप समूह से। सबसे पहले तो इसकी लोकेशन को हम देख लेते हैं। ये इसकी आप लोकेशन को देख सकते हो, ये है साउथ अमेरिका, ये ऊपर नॉर्थ अमेरिका और ये मध्य अमेरिका के देश। ठीक है, कई बार यहाँ से भी क्वेश्चन आपको पूरब से पश्चिम लगाने के लिए दे देते हैं कि इन देशों को क्रम से लगाइए। ये आप पनामा नहर को देख सकते हो, तो ये किसका पार्ट है, ये इक्वाडोर का पार्ट है। बाकी के देश आप Colombia, Venezuela, Brazil, Suriname, Guyana और ये कैरिबियन सी जो कि किसका पार्ट है, अटलांटिक महासागर का। ठीक है, इसमें बचे कुछ देशों को भी आप देख सकते हो। ये है ट्रिनिदाद एंड टोबैगो, जो अक्सर भारत के साथ संबंधों के कारण न्यूज में रहता है। आइए अब न्यूज की तरफ बढ़ते हैं। गैलापागोस द्वीप समूह प्रशांत महासागरीय द्वीप समूह इक्वाडोर का हिस्सा है। तो आप ये याद रखिएगा कि ये प्रशांत महासागर का है, ना कि अटलांटिक महासागर का, और इक्वाडोर देश का हिस्सा है। इक्वाडोर द्वारा इस द्वीप समूह के एक हिस्से को वर्ष 1935 में वन्यजीव अभ्यारण्य बना दिया गया था तथा उन्नीस सौ उनसठ में गैलापागोस नेशनल पार्क में बदल दिया गया। तो वर्तमान में इसका स्वरूप कैसा है, यह एक नेशनल पार्क के रूप में विख्यात है। वर्ष 1978 में गैलापागोस द्वीप समूह को यूनेस्को के द्वारा पहले विश्व धरोहर स्थल के रूप में चिन्हित किया गया। आप ये याद रखिएगा। इस द्वीप समूह पर बहुत सी जलीय प्रजातियां पाई जाती हैं, उनमें से एक है मोंटा रे और शार्क की भी कई प्रजातियां पाई जाती हैं। आइए नेक्स्ट न्यूज की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट न्यूज संबंधित है गया परिकल्पना, जिसको हम Gaia hypothesis भी कहते हैं। यह चर्चा में क्यों रहा? हाल ही में जेम्स लवलॉक द्वारा प्रस्तुत गैया परिकल्पना एक पारिस्थितिकीय सिद्धांत है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि गैया परिकल्पना किस क्षेत्र से संबंधित है, तो हो सकता है वो इकोनॉमी, एनवायरनमेंट और टेक्नोलॉजी, पता नहीं क्या क्या आपको दे दे। तो अगर उसमें एनवायरनमेंट या पारिस्थितिकी हो तो आप उसको लगा दीजिएगा। ये एक पारिस्थितिकी सिद्धांत है। इसके अनुसार सभी जीवित प्राणियों तथा भौतिक संसार के मध्य एक जटिल अंतःक्रियात्मक प्रणाली होती है जिससे संतुलन बना रहता है। इनका मानना यह भी है कि पृथ्वी एक जीवित जीव की तरह काम करती है, मतलब पृथ्वी एक जीवित जीव है और उसी की तरह यह काम करती है। यह जीवन एक स्वनियमन प्रणाली का हिस्सा है जो ग्रह को जीवन के लिए उपयुक्त आवास के रूप में बनाए जाने के लिए भौतिक और रासायनिक वातावरण में हेरफेर भी कर सकती है। तो आप याद रखिएगा, पर्यावरण से संबंधित है और पृथ्वी को एक जीवित जीव की तरह दिखाया गया है जो कि नियमन के लिए भौतिक और रासायनिक परिवर्तन वातावरण में करती रहती है। आप ये जेम्स लवलॉक को देख सकते हैं और लाइन मार्गुलिस को, इन्होंने ही इसकी परिकल्पना दी है। आप चाहो तो इसको पॉज करके देख सकते हो और साथ ही साथ स्क्रीनशॉट ले सकते हो ताकि नेक्स्ट टाइम के लिए रिवीजन में काम आ जाए। ठीक है, नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ संबंधित है एक स्थल से जो कि बोत्सवाना में है। अब सबसे पहले हम बोत्सवाना की लोकेशन देख लेते हैं। अब जैसे आपको पता ही होगा कि यह अफ्रीका महाद्वीप का मैप है। सबसे नीचे South Africa, Botswana, Namibia, Mozambique, Zimbabwe, Zambia, Angola और यहाँ पर ये मेडागास्कर है। ये विक्टोरिया लेक आप याद रखिएगा, कभी-कभी पूछ लेता है किन देशों के बीच में है, तो तंजानिया, केन्या और युगांडा। इथियोपिया है, अभी हाल ही में यहाँ पर एक पुनर्जागरण डैम का निर्माण हुआ था जो काफ़ी चर्चा का विषय रहा था, जो कि नील नदी में बनाया जा रहा था, जिसका सूडान और मिस्र ने विरोध किया था क्योंकि उनके यहाँ पानी आने का डर था कि पानी कहीं आना कम ना हो जाए। ये आप गल्फ ऑफ एडन को देख सकते हैं, ये यमन। आइए अपनी लोकेशन पर चलते हैं। हाल ही में यह खबरों में इसलिए रहा क्योंकि बोत्सवाना के ओकावांगो डेल्टा, कौन सा? ओकावांगो डेल्टा में सैकड़ों हाथियों की रहस्यमय तरीके से मौत हो गई। अभी तक इसका कारण कोई स्थापित नहीं किया जा सका है। ओकावांगो डेल्टा कहाँ स्थित है? जैसा मैंने आपको बता दिया, ये उत्तरी बोत्सवाना में स्थित है, ठीक है, और एक विशाल अंतर्देशीय नदी डेल्टा है। तो अब इससे कंफ्यूज मत होइएगा कि डेल्टा केवल समुद्र के किनारे ही बन सकते हैं, ये नदियों के किनारे भी बनते हैं और ये एक अंतर्देशीय नदी डेल्टा है। अंतर्देशीय का मतलब है जिसके पास समुद्री सीमा का एक्सेस ना हो। वर्ष 2014 में विश्व विरासत स्थल सूची में भी इसको शामिल किया गया है। तो आप ये लोकेशन सारी की सारी याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। हाँ, यहीं पे कालाहारी डेजर्ट भी आपको देखने को मिल जाएगा। आप ये लोकेशन भी याद रख सकते हो, ये पश्चिमी अफ्रीका की काफ़ी महत्वपूर्ण देश यहाँ पर हैं। आइए नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ संबंधित है अलायंस टू एंड प्लास्टिक वेस्ट से। यह खबरों में क्यों रहा? सिंगापुर स्थित एक गैर सरकारी संगठन है ये, जो आगामी पाँच वर्षों में प्लास्टिक अपशिष्ट को कम करने के लिए भारत में सत्तर से लेकर हंड्रेड मिलियन अमेरिकी डॉलर निवेश करने की योजना बना रहा है। इसके कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं को देख लेते हैं। यह एक गैर लाभकारी संगठन है। इसकी स्थापना 2019 में हुई थी, तो ये काफ़ी लेटेस्ट है, आप इसको याद रख सकते हो। लक्ष्य इसके ये हैं कि प्रत्येक वर्ष 8 मिलियन टन प्लास्टिक अपशिष्ट के समुद्र में फेंके जाने वाली गंभीर और जटिल समस्या के समाधान के लिए ये काम करेगा। कितना मिलियन? 8 मिलियन प्रत्येक वर्ष। ये आप देख सकते हो इनके पार्टनर देशों को, जैसे भारत से रिलायंस और ये बाकी के आप देख सकते हो। आइए इसके बारे में कुछ और डिस्कस कर लेते हैं। इसकी कुछ राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय पहलें भी हैं, जैसे कि प्रोजेक्ट अविरल। तो आपको ये याद रखना है, ये इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये भारत से संबंधित है। तो प्रोजेक्ट अविरल जो है वो वर्तमान में अलायंस टू एंड प्लास्टिक वेस्ट पर कार्य कर रहा है। इसका उद्देश्य क्या है? अब अविरल मीन्स आप अंदाज़ा भी लगा सकते हो अगर आपको नहीं पता हो कि अविरल मीन्स होता है बहना, एक लय के साथ बहना। तो गंगा नदी में प्लास्टिक अवशिष्ट को कम करना है इसका उद्देश्य, कि गंगा नदी में हमें प्लास्टिक नहीं डालनी है। अविरल प्रोजेक्ट का लक्ष्य अवशिष्ट प्रबंधन से जुड़ी चुनौतियों का समाधान करने के लिए एक सार्थक दृष्टिकोण का निर्माण करना है। विशेष रूप से यह एक एकीकृत प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन प्रणाली को सुदृढ़ करने के पर ध्यान केंद्रित करेगी। विश्वव्यापी पहल इसकी क्या क्या है? ज़ीरो प्लास्टिक वेस्ट सिटीज़ इनिशिएटिव, मतलब हमें कुछ ऐसी सिटीज़ का निर्माण करना है जो प्लास्टिक के कचरे से मुक्त हों। भारत और वियतनाम में ज़ीरो प्लास्टिक वेस्ट सिटी की पहल को लागू करने की दिशा में भी ये काम कर रहा है, जिसका उद्देश्य नगर पालिका अवशिष्ट प्रबंधन में सुधार करना है, आवश्यक सहायता प्रदान करके प्लास्टिक की समस्या से निपटना है। इसके तहत एकत्र अवशिष्ट का पुनर्प्रयोग करने और इसे समुद्र में बहने से रोकने जैसे पक्षों पर काम करना है। ठीक है, तो ओवरऑल प्लास्टिक को ख़त्म करना है नगर पालिकाओं में और अन्य क्षेत्रों में। अब इस परियोजनाओं में दो प्रारंभिक शहरों को भी शामिल किया गया है, जिनमें से एक पुदुचेरी भारत में है और वियतनाम के मेकोंग डेल्टा क्षेत्र में अवस्थित टेन एन है। तो वियतनाम का डेल्टा क्षेत्र, ये मेकांग जो नदी बहती है कई देशों से, उसमें स्थित है। तो आप उस शहर को दोनों को याद रखिएगा। अब गंगा नदी के किनारे कुछ प्रदूषित वाले शहर हैं, जैसे कि कानपुर, इलाहाबाद, बनारस, पटना। ठीक है, ऐसे कुछ शहरों को आप देख सकते हो। ये गंगा और गंगा की सहायक नदियों का चित्र, जो कि मैंने कल डिस्कस आपको करवाई थी। आप कल के करंट अफेयर्स में जाकर इसको चेक कर सकते हैं।
आइए नेक्स्ट न्यूज़ को डिस्कस कर लेते हैं। अरब जगत का पहला परमाणु रिएक्टर कौन सा है? यह खबरों में क्यों? तेल से समृद्ध खाड़ी राष्ट्र यूएई यानी कि यूनाइटेड अरब अमीरात के अबू धाबी में अरब जगत के पहले परमाणु रिएक्टर, जिसका नाम क्या था? बराकाह। तो आप ये याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है बराकाह, ठीक है। मैं इसको शुरू किया गया। रिएक्टर प्लांट में ऊर्जा 1400 मेगावाट के दबाव वाले पानी के रिएक्टर द्वारा उत्पन्न की जाएगी, जिसे दक्षिण कोरिया में डिज़ाइन किया गया है रिएक्टर को, जिसे क्या कहा जाता है? A P R one four zero zero. तो आप ये याद रखिएगा, हो सकता है कि इससे भी क्वेश्चन पूछ ले और ये तो पूछने की संभावना बनती ही है। अभी के लिए चार रिएक्टरों में से केवल एक में ही काम हो रहा है, लेकिन यूएई का कहना है कि 2030 तक वह सभी रिएक्टरों को लागू कर देगा। यह लगभग 5.6 गीगावाट ऊर्जा का उत्पादन करेगा, जो देश की एक चौथाई बिजली की ज़रूरत को पूरा कर देगा। आइए अब यूएई की लोकेशन को हम देख लेते हैं। ये सबसे बड़ा देश सऊदी अरेबिया और ये है यूएई, कतार, बहरीन एक द्वीपीय देश है, ये ओमान, ये गल्फ ऑफ ओमान, पर फारस की खाड़ी, हारमुज जल संधि जो ईरान और यूएसए के मध्य चल रहे विवादों के दौरान चर्चा में आई थी। ये है इराक, इसके पास समुद्री एक्सेस है। ये है कुवैत, पाकिस्तान और ये इंडिया। इंडिया के द्वारा यहाँ पर चाबहार पोर्ट विकसित किया जा रहा था और पाकिस्तान के द्वारा पाकिस्तान में ग्वादर बंदरगाह चीन के द्वारा सी पैक परियोजना चलाई जा रही थी, जिसका रूट आप ये लाइन से देख सकते हो। आइए नेक्स्ट न्यूज़ को डिस्कस कर लेते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ संबंधित है ई-इन्वॉइसिंग पर सरकारी अधिसूचना से। यह हाल ही में खबरों में क्यों आया? इस योजना के अनुसार 500 करोड़ रुपए से अधिक के कारोबार वाले जो जितने भी व्यवसायी हैं उनके लिए बिजनेस टू बिजनेस इनवॉइस उत्पन्न करने के लिए सेंट्रलाइज्ड पोर्टल का उपयोग करना होगा। ये इसलिए लाई गई क्योंकि अभी तक कंपनीज जो चालान के लिए खुद के तंत्र का प्रयोग करती थी, जो कि अलग-अलग प्रक्रिया के माध्यम से चलती थी, जिसमें क्या होती थी, जालसाजी होती थी और पैसे का गबन भी होता था। इस पर अंकुश लगाने के लिए सरकार ने केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड सीबीआईसी के साथ मिलकर इस पहल की शुरुआत की। केंद्रीकृत सरकारी पोर्टल के माध्यम से ई इनवॉइस जनरेट करना अब क्या हो गया है, अनिवार्य हो गया है। आपको ये करना ही पड़ेगा। इसके कुछ लाभ को डिस्कस हम कर लेते हैं। व्यवसायों के लिए रिटर्न फाइलिंग प्रक्रिया बहुत ही आसान हो जाएगी, क्योंकि इस केंद्रीकृत प्रणाली की शुरुआत के बाद बिना किसी देरी के इनवॉइस डेटा आसानी से कैप्चर किया जा सकेगा। जालसाजी के लिए नकली चालान जनरेशन भी कम हो जाएगा और अंत में हो सकता है कि ये ख़त्म भी हो जाए। जीएसटी विभाग के पास वास्तविक समय में वास्तविक डेटा पहुंचेगा, जिसकी वजह से अर्थव्यवस्था में बूस्ट आने की संभावना है। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हो, ताकि उनको भी इसका लाभ मिल सके और हमें भी मोटिवेशन मिले। आप सब्सक्राइब के बटन को दबा सकते हैं और बेल आइकन के बटन को भी दबा सकते हैं, ताकि जब भी कभी start withproud के द्वारा कोई दूसरे वीडियोस अपलोड किए जाएं, current affairs daily जो कि अपलोड होता है उसके अलावा, तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। इसी के साथ वीडियो की समाप्ति करते हैं। धन्यवाद।